नमस्कार मैं हूँ श्रेय भारती और आप देख रहे हैं न्यूज इंडिया तक पूर्व सांचर श्राबुद्दिन के निधन के बाद लगतार राजत खेमे में विरोधी की लहर तेज हो चुकी है कई सारे नेता कल से लगतार स्तीफा दे रहे हैं और स्तीफा देने वालों क की जड़ी लग चुकी है बता देगी पूर्व सांचर श्राबुद्दिन के निधन के बाद लालू परिवार से किसी का भी अस्पतल न जाना और किसी भी राजत विधाया का उसामा के साथ खड़ा न होने से श्राबुद्दिन के समर्थ तक काफी नाराज है ताजम आमला के जाहिर करते हुए एक विग्यापिती जारी की है और उन्होंने अपने पत से स्तिफा देते हुए लिखा है कि पूर्व सांसर डॉक्टर मुहम्मद शाहबुद्दीन राष्ट्री चंता दल के संस्थापकों में से रहे हैं उन्होंने न केवल पार्टी के गठन में भू तो पून भूमी का निवाई राजत के एक वाई समीकरन के अधिकार को एक जुट करने में वो एक महत्वपून करी थे रक्तिगत तोर पर उन्होंने कभी धर्म के आधार पर राजनीती नहीं की और न कभी उसका समर्थन किया माले नकसल आदी शक्तियों का विरोध और मज नीतिक जीवन राजत को सीचने में अर्पित कर दिया डॉक्टर मुहमद शाबुद्दीन से मेरा व्यक्तिगत संबंध था वेना कवल मेरे अच्छे मित्र थे बलकि भाई समान थे मेरी उनसे काफी घनिष्टता रही उनके असमय निधन्म से मैं काफी महर्मात वह पार्थिव शरीट देने में आना कानी करना जवरन दिल्ली में अंतिम संसकार करने को मजबूर करना आधी घटनाओं के बीच पार्टी के किसी भी नेता का बयान तक नहीं आया ये काफी निराश पूर्ण है राजत के शीर्ष्ट नेताओं के दिल्ली में मौजूद रहते हुए भी किसी का डॉक्टर शाबुद्दीन के कलौते बेटे से मिलने तक नहीं जाना ना कोई सहयोग ना धाड़स ना सहानुबूती ये पार्टी का राज धरम नहीं अपने सच्चे सिपाही संस्थापक सदस्य मजबूत स्थम और परिवार के सदस्य करपती ऐसी अपेक में की सदस्य से तकाल इस्तीफा दे रहा हूं